यहां पर हम आज इस चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं इसका जो फर्स्ट क्रेशन है वो हम यहां पर डिसकस करेंगे फर्स्ट क्वेशन में क्या पूछा है यहां पर क्या काहा है यहां पर कि क्या आप यहां पर जो अर्ड या टेक्नलोजी है इसकी हेल्प से जो oil seeds होते हैं जैसे मालों यह soybean का एक seed है यह सरसों का seed है तो इसके अंदर इसका जो nucleus रहता है cell का उसके अंदर step से DNA present होता है और DNA के उपर जिन present होते हैं क्या present होते है जिन तो अगर हम oil का formation करने वाला जिन यहां से निकाल दें क्या करें oil forming जो जिन है उससे अगर हम यहां पर निकाल दें तो यह जो seed है इसके अंदर फिर oil का synthesis नहीं होगा यानि कि next generation में जो plants आएंगे उनके जो seed आएंगे वह ऐसे रहेंगे कि उनमें oil present नहीं रहेंगा तो यह हम कर सकते हैं बायो टेक्नोलोजिक की हल्प से यानिक इंजिनियरिंग की हल्प से हम इस टाइप के seeds का भी formation कर सकते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना होगा अगर हम stepwise यहां पर process देखे तो क्या कहा है यहां पर to remove oil from the seed using recombinant DNA technology would involve यह जो R है न यहां पर R DNA लिखा है इसका meaning क्या है यहां पर कि recombinant DNA technology की help से हम यहां पर एसे seed भी prepare कर सकते हैं जिसमें की oil बिलकुल भी present नहीं रहेगा जिसको यह जो R technology है यानि recombinant DNA technology है इसी को हम genetic engineering भी कहते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहली step में हमें first step में क्या करना है एसे जिन को identify करना है जो oil formation के लिए responsible होता है किसी भी seed के अंदर ठीक है जो भी हम seed ले रहे हैं उस seed के अंदर जो DNA है और उसके उपर जो जिन present है हमें क्या देखना होगा पहले पहचानना होगा कि इसमें से बहुत सारा जिन होते तो कौन सा जिन है जो की oil formation के लिए यहां पर रिस्पोंसिबल है इस DNA पर उस जिन को हमें यहां पर identify करना पड़ेगा फॉस्ट में क्या कहा है identify the gene that code for oil production करने वाले जिन को हमें सबसे पहले क्या करना है आपर identify करना है फिर दूसरे पॉइंट में क्या कहा है deleting this gene from the seed genome अब जो जिन हमने identify किया है इसे हम क्या करेंगी delete कर देंगे यहां से इसे किसी ने किसी टेक्निक के थुरू delete कर देंगे अगर gene ही delete हो जाएगा तो फिर वो यहां पर oil का synthesis नहीं कर पाएगा next stage में spleaking back together the remaining DNA जो DNA बचा हुआ है अगर उसमें थोड़े बहुत कुछ खरोज बन गई है तो उससे हम क्या करेंगे spleaking करेंगे मतला फिर से उस DNA को हम अच्छे से repair करके complete कर देंगे ठीक है fourth point में क्या करेंगे putting it back into cell और वापिस से यह जो DNA हमने निकाल के उसका जो gene delete किया था उस DNA को वापिस से हम cell के अंदर transfer कर देंगे it will be not be very easy because the oil are made up of fatty acids यह जो technology है वो इतनी easy नहीं है और एसा करने से जो plant के seed के दूसरे characters है उनको भी नुक्सान पहुचता है जैसे यहां पर क्या कहा है कि जो oil का जो gene होता है जो gene oil बनाता है seed के अंदर वही fatty acid and glycerol का भी formation करता है तो अगर हम oil का formation नहीं करवाना चाहते है तो वहां पर हमें fatty acid and glycerol का formation भी नहीं मिलेगा और अगर fatty acids यहां पर नहीं बनते है तो जो cell की membrane है जो outer covering है यह जो cell के आसपस जो cell की membrane होती है इस टाइब से वह membrane का synthesis भी नहीं होगा और अगर cell की membrane नहीं बनेगी न तो जो cell है उसका जो structure तो इसलिए यह टेकनलोजी इतनी आसान भी नहीं है अब नेक्स नेहां पर question है find out from internet what is golden rice क्या पुछा हैं आपको internet नेट से find out करना है कि golden rice क्या होते तो golden rice क्या है यह सुनेरे चावल होते है याने की golden color के brown कलर के चावल आते है और यह जो चावल है यह genetic engineering के through scientist ने बनाया है इन के अंदर अगर देखा जाए तो beta carotene अधिक amount में present होता है क्या प्रेजेंट होता है आपर बीटा केरोटिन अधिक अमांट में प्रेजेंट होता है और ये जो बीटा केरोटिन है ये विटामिन A का सिंथेसिस करता है क्या काम करता है ये तो विटामिन A को ये सिंथेसाइज करता है और विटामिन A और ये जो बीटा केरोटिन है ये ए विजन पावर है याने की देखने की जो पावर है उसको बढ़ाने का काम करता है और अगर विटामिन A हम टाम टू टाम लेते रहते हैं तो हमें रतोंदी नाम की जो डिसीज है जिसे हम नाइट ब्लाइडनेस या जिरोप्थेल्मिया बोलते वो नहीं होती है तो यह काफी अ इन डे एरिया विज शोट अफ डाइटरी विटामिन A है यह जो गोलडन राइस है वो काफी अच्छे होते है याने की 45 होते है काफी ज्यादा अमांट में इसमें विटामिन A पाया जाता है और यह हमारी डाइट के लिए काफी अच्छे होते है नेक्स कुश्यन में नाम के दो एंजाइम से प्रेजेंट होते हैं तो नो क्या आजाएगा अंसर नहीं है नेक्स्ट क्वेशन है यहां पर नेम दो ऑर्गेनिजम्स फूस जैनेटिक माटेरियल्स हैज बीन अल्टर्ड यूजिंग जैनेटिक इंजिनियरिंग टेक्निक्स क्या कहा यहां पर उस आपको यहां पर नाम बताना है जो कि जैनेटिक इंजिनियरिंग जो टेक्निक है उसमें हम उसका यूज करते हैं तो ऐसा जो ऑर्गेनिजम है उसे हम कहते हैं जैनेटिकली मोडिफाइड ऑर्गेनिजम्स क्या कहते हैं तो इसे हम कहेंगे जैनेटिकली मोडिफाइड ऑर् Name the crops which are prepared with the help of biotechnology यानि के AC crops यहां पर नाम बताने है जो कि biotechnology की help सा हमने यहां पर prepare की है तो first crop है यहां पर BT cotton इसके बाद दे रखा है BT मेस BT का मतलब है यहां पर biotechnology से है इसके अलब दे रखे पैडी, टॉमेटो, पॉटेटो, एंड स्वाइबिन यह सभी AC crops हैं जिनके हमने बायो टेक्नलोजिक हेल्प से नए टाइप के सीट से बना लिये हैं नेक्ट क्रेशन है आपर थ्रू हूम बीटी टॉक्सिन प्रोटीन औरिजिनेटेट याने कि जो बीटी टॉक्सिन प्रोटीन है यह हम किसकी हेल्प से बनाते हैं इसका अंसर क्या है बाय बैसिल्प औरिजिन्सिस करके एक यहां पर बेक्टिरिया आता है इसकी हेल्प से हम बीटी टॉक्सिक याने की बायो टेक्नलोजिक हेल्प से यहां पर टॉक्सिन प्रोटीन बना लेते हैं next question है यहाँ पर by which bt toxin is coded किसकी helps हम जो bt toxin है उसे coded करते है तो क्या नाम है यहाँ पर by cry genes bt toxin is coded किसके दोरा by cry cry के थरू हम bt toxin जो gene है इसे हम code करते है next है full form of rnai rnai का full form क्या है यहाँ पर to rnai interference है याने कि उस टेक्नोलोजी का हमें नाम बताना है जिसकी हैल्प से हम जो डिफेक्टिव जीन होता है उसकी ठेक्नोलोजी को कहा जाता है जीन थेरपी क्या कहा जाता उससे जीन थेरपी कहा जाता है नेक्स टेन नमबर क्योशन है यापर गिव दस साइन्टिफिक नेम आप बैक्टिरिया इन विच बीटी टॉक्सिन फॉर्म्स उस बैक्टिरिया का हमें नाम बताना है जिसमें बीटी टॉक्सिन का फॉर्मेशन होता है तो क्या mean by golden rice explain जो golden rice है वो क्या है explain कीजिए तो it is a variety of GM rice which is rich in vitamin A अब यह जो GM है इसका full form क्या है आपर तो genetically modified rice क्या है यह GM तो genetically modified rice है यह जिसको हम golden rice कहते है और यह vitamin A का अच्छा source है याने कि इसमें vitamin A काफी अधिक amount में present होता है तो ये थे हमारे आज के 11 most IMP short and one इसमें long वाला question था थोड़ा सा और ये question जो है 1 या 2 marks में पूछे जाते है I hope आपको ये video understand हो आवगा and thank you so much for watching this video Thank you